नमस्कार और स्वागत है तमाम दोस्तों का एक बार फिर से SPORTS TALK पर। तो भारतीय टीम को मैचेस जो खेलने हैं वो आप सबको पता ही है और कल मैंने इसके बारे में एक्सप्लेन भी कर दिया क्योंकि कल ही आपका डेट शीट भी आया था, इन द सेंस की फिक्चर आया था। एंड टीम इंडिया को नौ मैचेस खेलने हैं, हर टीम को नौ मैचेस खेलने हैं। लेकिन क्या रियलिटी में हम जिस तरीके से अभी बातें होने लग गई हैं, कई सारे एक्स क्रिकेटर्स कह रहे हैं कि टीम इंडिया जो है वो फेवरेट है to win this world cup, लेकिन क्या प्रैक्टिकल वे में वाकई में हम फेवरेट हैं? क्या ROHIT SHARMA की टीम से हमें उम्मीद करनी चाहिए कि हम जीत सकते हैं WORLD CUP, या प्रैक्टिकली कुछ और ही रिजल्ट आप एक्सपेक्ट करते हैं? क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है ये जानना कि आखिर किस बेस पर हम कह सकते हैं कि हमारी टीम जो है वो फेवरेट है इस बार WORLD CUP जीतने के लिए। 2011 में भी लगातार मैंने कवरेज किया था और उस समय जब बातें कही जा रही थी कि टीम इंडिया फेवरेट है तो वो अलग लेवल की चीज़ होती थी, क्योंकि अलग कप्तान थे, अलग टीम थी, अलग रेपुटेशन था टीम का। 2017, 2007 में आप चैंपियन बने थे, उसके बाद under the captaincy of Mahendra Singh Dhoni team जो है अपनी पीक पर परफॉर्मेंस कर रही थी। लेकिन इस समय अगर भारतीय टीम को आप देखेंगे तो मोराल कहीं ना कहीं डाउन है और यह बात बिल्कुल फैक्ट है कि चोकर्स का टैग भी हमारी टीम के ऊपर में लगा दिया गया है। ये टीम वेस्ट इंडीज के खिलाफ में, ये टीम जिम्बाब्वे के खिलाफ में, ये टीम यूजलेस बायलैटरल सीरीज सिर्फ जीतने वाली टीम है और बड़े इवेंट में आ, बड़ी टीमों के खिलाफ में इनके बस की बात कुछ भी नहीं है। और बड़े इवेंट का मतलब है, सीधी सीधी बात है, एशिया कप और आईसीसी ट्रॉफी। एशिया कप भी आपका इतना बड़ा इवेंट नहीं है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आप उस टूर्नामेंट को भी हार गए थे। श्रीलंका की टीम ने आपको हरा करके बाहर टूर्नामेंट से कर दिया था। एंड WORLD CUP में तो फिर कुछ कहने की बात ही नहीं है, अभी तक हमको जीते ही नहीं है पिछले दस साल में। लेकिन क्या 2023 में हम मान करके चलें कि चीजें बदलेंगी? क्या भारतीय टीम ये मान करके चलें कि इस बार 2023 में चैंपियन बनते हुए नजर आएगी? ये बड़ा इंटरेस्टिंग हो जाता है जानना। आप लोगों से भी मैं जानने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या आपको लगता है कि वाकई में टीम इंडिया जो है वो 2023 में चैंपियन बन सकती है? इसके मतलब कि किस तरीके से हम प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट कर रहे हैं कि हमारी टीम चैंपियन बनेगी? क्या ROHIT SHARMA के अंदर में इतना कॉन्फिडेंस है? क्या आपको लगता है कि VIRAT KOHLI के अंदर में इतना कॉन्फिडेंस है कि वो सिंगल हैंडेड इस टीम को चैंपियन बना देंगे? क्या आपको लगता है कि वाकई में VIRAT KOHLI as well as ROHIT SHARMA की जो जोड़ी है वो द बेस्ट है और इस टीम को कहीं ना कहीं निखार करके बहुत सॉलिड तरीके से आगे लेकर के जाएगी? आपको बता दें कि जो टीम इंडिया के मैचेस जो खेलने हैं, आप चलिए पहला मैच आपका ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ में है। अब ये सोचो कि नौ में से छह मैचेस आपको जीतने हैं और बाकी छह मैचेस की अगर आप बात कर रहे हो तो उसमें से ऑस्ट्रेलिया से मैच है आपका, न्यूजीलैंड से मैच है आपका, इंग्लैंड से आपका मैच है, तीन बड़े मैच हो गए, पाकिस्तान से आपका मैच है, बहुत बड़ा मैच है, साउथ अफ्रीका से आपका मैच है, पांचवा मैच, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट मैच है। तो ये पांच तो ऐसी टीमें हैं जो कि आप मान करके चलें कि एकदम आपको नेक टू नेक कंपटीशन देते हुए नजर आएगी। लेकिन वनडे मैचेस भी आप ज्यादा नहीं खेल रहे हैं। आपने वर्ल्ड कप से ठीक पहले जो वनडे मैचेस खेलेंगे वो खेलेंगे आप, that will be against West Indies. उसके बाद एशिया कप में आपको पाकिस्तान से चुनौती मिलेगी। बाकी देखते हैं कि किस तरीके से अफगानिस्तान की टीम आपको चुनौती देती है एशिया कप में, या फिर श्रीलंका की टीम, या जो भी टीमें you know top चार में पहुंचती हुई नजर आएगी, तो कितनी बड़ी चुनौती होती है वो तो बात की बात है। लेकिन मोरलेस अगर आप देखेंगे तो भारतीय टीम इस समय मुझे ऐसा लगता है कि पूरी तरीके से तैयार नहीं है। टीम इंडिया को बहुत ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है, भारतीय टीम को बहुत ही अलग लेवल पर क्रिकेट खेलने की जरूरत है। अभी भी देखें तो गेंदबाजी लाइनअप में हमारे जो गेंदबाज हैं आधा से ज्यादा इंजर्ड हैं। जैसे कि चर्चा हो रही है जसप्रीत बुमराह वापसी करेंगे, सात ओवर आठ ओवर की गेंदबाजी कर रहे हैं, लेकिन क्या हम मान करके चलें कि जसप्रीत बुमराह वाकई में पूरी तरीके से फिट हैं और मान लीजिए कि अगर वर्ल्ड कप में आते हैं तो सीधे आकर के बुमराह उसी तरीके से गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे जैसे कि पहले जाने जाते थे, जिसके लिए वो पहले उनको आ, फेमस थे कि भाई बुमराह आ गए, बूम बूम बुमराह आ गए। लेकिन पिछले एक डेढ़ साल से जसप्रीत बुमराह का वो रूप दिखा नहीं है, वो आपको मतलब कि आप मान करके चलें कि खेलने की कैपेबिलिटी वो नजर नहीं आई है। तो ये एक बड़ा आप कहेंगे कि एक्स फैक्टर टीम इंडिया के साथ में होना जिसको चाहिए वो नहीं है। इसके अलावा अगर आप देखें तो आपके पास में और भी इंजरी प्लेयर्स के लिस्ट हैं, जैसे कि श्रेयस अय्यर हैं, केएल राहुल हैं। केएल राहुल के बारे में कप्तान साहब का मतलब कि केएल राहुल का खुद का बयान है कि कप्तान ROHIT SHARMA ने उनसे कहा कि वर्ल्ड कप में पांच नंबर पर आप बैटिंग करोगे और आपका जो रोल है बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, लेकिन अब अगर इतना ही इंपॉर्टेंट रोल है और वो इंजर्ड होकर के बाहर हैं तो फिर उस रोल को कौन निभाएगा? क्या ईशान किशन निभाएंगे, संजू सैमसन निभाएंगे? क्योंकि अगर केएल राहुल इंजर्ड होते हैं, एशिया कप में नहीं खेलते हैं, तो इसका मतलब है कि दैट विल टेक टाइम और आ, हमें वो गलती नहीं करनी चाहिए that we already did against in last year, जो हमने पिछले साल गलती किया। क्या किया था हमने, आपको याद ही होगा, जिम्बाब्वे के खिलाफ में वार्म अप मैच में खिलाया था, मतलब कि ऐसे ही यूजलेस बायलैटरल सीरीज में हमने खिला दिया था केएल राहुल को। लेकिन उसके बाद अगर आप देखें तो केएल राहुल को हमने खिलाया नहीं मैचेस। केएल राहुल जो है उसके बाद एशिया कप में खेले, कुछ परफॉर्मेंस नहीं कर पाए, वर्ल्ड कप में खेले, कुछ परफॉर्मेंस नहीं कर पाए, बांग्लादेश के खिलाफ में जीरो बट्टा सन्नाटा। इसके अलावा आप देखें तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ में जीरो बट्टा सन्नाटा, उनको ड्रॉप करने तक की नौबत आ गई। आपके पास में ऋषभ पंत जैसा प्लेयर नहीं है, हालांकि ओडीआई फॉर्मेट में ऋषभ पंत ने भी बहुत ज्यादा कुछ आ, कमाल करके नहीं दिखाया था, लेकिन वो भी एक ऐसे प्लेयर थे जो कि एक्स फैक्टर लेकर के आते थे, लेकिन वो भी इंजर्ड है, वो भी अभी बाहर है। तो ईशान किशन से आपको काम चलाना पड़ेगा, आपको काम चलाना पड़ेगा संजू सैमसन से, तो ये आपको इवैल्यूएट करना पड़ेगा। गेंदबाजी लाइनअप में आपको सिराज शमी से बहुत ज्यादा उम्मीद रखनी पड़ेगी कि टॉप क्लास परफॉर्मेंस करे। What is the future of Ravichandran Ashwin is white ball format, आपको इसके बारे में तय करना पड़ेगा किसके साथ में आप जाना चाहते हो। अक्षर पटेल को क्या आप प्योर ऑलराउंडर के तौर पर वर्ल्ड कप में खिलाना चाहते हो? रविंद्र जडेजा क्या दो लेफ्ट आर्म स्पिनर के साथ में आप जाओगे? क्योंकि इसी कॉम्बिनेशन के साथ में आप ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ में खेले हो, इसी साल आप खेले और इसी साल ऑस्ट्रेलिया ने पहले एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच में हारने के बावजूद भी सीरीज में आपको हरा दिया ऑस्ट्रेलिया की टीम ने, धूल चटा दी ऑस्ट्रेलिया की टीम ने, लेकिन उसके बावजूद भी आप बदलने को तैयार नहीं हो, आप बार बार हार रहे हैं, उसके बावजूद भी आप कुछ भी बदलने को तैयार नहीं है। इसको कहते हैं हट, इसको कहते हैं जिद। और ये जिद कोई अच्छी रूप में नहीं देखा जा रहा। ये जो जिद है वो कहीं ना कहीं नेगेटिव वे में देखा जा रहा है। आपको अगर वर्ल्ड कप जीतना है तो जो टीम आप वेस्ट इंडीज में भेज रहे हो, क्या उसमें नवदीप सैनी का रोल इतना इंपॉर्टेंट होने वाला है? क्या मुकेश कुमार का रोल इतना इंपॉर्टेंट होने वाला है? ओडीआई टीम की अगर हम बात करें तो क्या आपको लगता है कि वाकई में प्लेयर्स जो है इतने इंपॉर्टेंट हो जाएंगे जो कि आपके लिए बेस्ट परफॉर्मेंस करके दिखाएंगे? ओडीआई टीम को अगर आप देखें तो ये आपकी टीम है, आप जरा देख लीजिए इस टीम में आपने उमरान मलिक को रखा हुआ, मोहम्मद सिराज को रखा हुआ, मुकेश कुमार को रखा हुआ, जयदेव उनादकट भी आपके ओडीआई टीम में है। तो आप बताइए कि क्या जयदेव उनादकट को आप वर्ल्ड कप की टीम में देख रहे हो? नहीं अगर देख रहे हो तो फिर यहां पर वेस्ट इंडीज के खिलाफ में खिलाने का क्या मौका है, क्यों मौका आप दे रहे हैं? क्या मुकेश कुमार को आप देख रहे हैं ओडीआई टीम में? अगर आप नहीं देख रहे हैं तो मुकेश कुमार को आपने क्यों मौका दिया हुआ है? तो आपको सोच समझ करके फैसले लेने पड़ेंगे। अगर आप ये सोच रहे हैं कि कोई बात नहीं है, अभी हम मुकेश कुमार को खिला लेंगे, यूजलेस टूर्नामेंट है वेस्ट इंडीज के खिलाफ में, आ, चल जाएगा बस, और अचानक ही हमारे प्लेयर आएंगे, बड़े प्लेयर आएंगे और एशिया कप में परफॉर्मेंस कर देंगे, अचानक ही हमारे बड़े प्लेयर आएंगे और फलाने टूर्नामेंट में परफॉर्मेंस कर देंगे, अचानक कुछ भी नहीं होता है। आपको तपना पड़ेगा, आपको आकर के बेहतर करना पड़ेगा, तभी जाकर के टीम आपकी बेहतर बिल्ट होगी। ये बात आप मान करके चलें, अचानक कुछ नहीं होगा, कभी भी टीम आपकी बनती हुई अचानक नजर नहीं आएगी। इसीलिए मुझे लगता है कि टीम इंडिया के पास में रियलिस्टिक अगर आप देखें, आप अपने घर में खेल रहे हैं या घर के बाहर खेल रहे हैं, मैं आपको एक सीरियस बात बता रहा हूं, वाइंड अप कर रहा हूं, इसलिए मैं आपको सीरियस बात बता रहा हूं। जब हम ऑस्ट्रेलिया में वर्ल्ड कप खेलने के लिए गए तब प्रचार कर दिया गया कि 19 दिन पहले हम जा रहे हैं, हम क्लाइमेटिक कंडीशंस को बहुत अच्छी तरीके से जान चुके, एक्लेमेटाइज कर चुके हैं, और हमारे प्लेयर्स भी कुछ इस तरीके के हो चुके हैं जो इस तरीके की बातें करते हैं कि अब तो एक्लेमेटाइज हम हो चुके हैं, इस बार हम धमाका कर देंगे, और जीरो बट्टा सन्नाटा हमारी टीम हो गई। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा टीम इंडिया के प्लेयर से, टीम इंडिया के फैंस से कि जब तक ट्रॉफी हाथ में ना आ जाए तब तक ये ना कहें कि आपका सबसे आपकी जो टीम है वो प्रबल दावेदार है, क्योंकि फिर होता क्या है कि नाम बड़े और दर्शन छोटे, यानी कि आप बोल बोल करके ही संतुष्टि हासिल करते हो लेकिन जीत आपको नहीं मिलती है। तो उम्मीद करते हैं कि जितने भी SPORTS TALK के हमारे दोस्त हैं, जितने भी हमारे क्रिकेट को ऑब्जर्व करने वाले दोस्त हैं, वो कम से कम टूर्नामेंट शुरू शुरू होने से पहले ये नहीं कहेंगे कि हमारी टीम ही जीतने जा रही है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमारी टीम हर बार हारती हुई आई है और इस बार भी हार सकती है। मैं नेगेटिव बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं प्रैक्टिकल आपको सीरियसली बता रहा हूं। इसीलिए मुझे इस टीम पर बहुत ज्यादा भरोसा नहीं है जब तक कि वो टूर्नामेंट नहीं जीतती है। एशिया कप भी अगर जीत जाती है तो कैरिड अवे मत होइएगा अनटिल एंड अनलेस जब तक ये बड़े टूर्नामेंट नहीं जीती है, क्योंकि याद रखिए आपको सबसे ज्यादा जो चैलेंज है वो करेगी न्यूजीलैंड, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, और ये तीनों टीमें एशिया कप में नहीं खेल रही है, तो ये याद रखिएगा। हालांकि एशिया कप भी आपके लिए इतना आसान नहीं होने वाला, ये भी आप याद रखिएगा। देखते हैं कि किस तरीके से टीम इंडिया प्रिपेयर करती है। आपको क्या लगता है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो वो भी काम जरूर कर लीजिएगा।